Hello everyone, how are you all? I hope you all are good and fine at your home. बच्चों, आज हम देखेंगे लेसन नंबर सिक्स, छोटी ई की मात्रा। ओके, तो ये जो है वो छोटी ई की मात्रा है। तो ये लेसन में छोटी ई की मात्रा हमें सीखनी है। तो यहाँ पे देखो, सब पूरे पेज में आप देखो, सब जगह पे छोटी ई की मात्रा जो लगाई है तो उसको पिंक कलर पिंक कलर से उसको दिखाया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो, फर्स्ट जो है विमान, विमान लिखा है वो, तो जो वह है उसको छोटी ई की मात्रा लगाई गई है। और यहाँ पे सेकंड हिरन, ह को छोटी ई की मात्रा लगाई गई है। और लास्ट जो है सितार, सी स को छोटी ई की मात्रा लगाई गई है। यहाँ पे अभी हम पढ़ो और समझो, रीड एंड अंडरस्टैंड, तो हम स्टैंडिंग लाइन देखेंगे। ओके, आप सबको अभी ध्यान रखना है और सुनना है कि मिस क्या बोल रहे हैं। ठीक है, फिर आपको वो रीड करना है। तो फर्स्ट जो है की, किला, हिर, हिल, जिधर। नेक्स्ट लाइन खी, खिला, बिल, कविता। नेक्स्ट लाइन पी, पीला, मील, नदिया, मी। नेक्स्ट लाइन मी, मिला, दिल, दरिया। नेक्स्ट लाइन शी, शीला, किरण, सियार। एंड लास्ट लाइन ही, हिला, किधर और गिटार। ओके बच्चों, तो आपको भी ये सुनना है और रीड करना है। अभी हम आते हैं यहाँ पे, अब बोलकर लिखो, नाउ से एंड राइट। तो यहाँ पे आपको ये जो दो लाइन है वो आपको पेंसिल से लिखनी है उसके ऊपर। ओके, फर्स्ट जो स्लीपिंग लाइन हम देखेंगे, वी, सी, की, गी। सेकंड लाइन विमान, सितार, किताब और गिटार। ओके, अब हम जाते हैं नेक्स्ट पेज पे, चिड़ियाघर।
बच्चों, आप लोगों ने चिड़ियाघर देखा है? चिड़ियाघर मीन्स के जू, जहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स होते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है? देखो, यहाँ पे ये जिराफ है, यहाँ पे हाथी है, हिरन है, यहाँ पे देखो हिपोपोटामस है, चिड़िया है, है ना। यहाँ पे भी एलिफेंट है, हिरण है। तो यहाँ पे जो जू होता है वहाँ पे बहुत तरीके के अलग-अलग एनिमल्स होते हैं। चलो, तो यहाँ पे मैं ये फर्स्ट पैराग्राफ है वो रीड करती हूँ, ठीक है। अनिल, विशाल और निधि आओ, इधर टिकट दिखाओ। तो अनिल, विशाल और निधि को कौन बुला रहा है? अनिल, विशाल और निधि को ये अंकल बुला रहे हैं। क्यों बुला रहे हैं? तो इधर टिकट दिखाओ, वो बोल रहे हैं यहाँ पे आओ और मुझे टिकट दिखाओ। आपने देखा होगा टिकट हर जगह पे होती है। आप मूवी देखने जाते हो तो वहाँ पे भी टिकट लेनी पड़ती है। आप जब मेले में जाते हो तो मेले में भी आपको जो मेले में बैठना है तो वहाँ पे भी आपको टिकट लेनी पड़ती है और वहाँ पे जो अंकल होते हैं आपको उनको वो टिकट दिखानी पड़ती है। तो यहाँ पे भी ऐसा है, अनिल, विशाल और निधि वो लोग चिड़ियाघर में गए हैं, लेकिन उनको टिकट तो लेनी पड़ेगी ना वहाँ, एंट-, वरना एंट्री कैसे होगी। तो यहाँ पे ये जो अंकल है वो उनके पास टिकट मांग रहे हैं। तो अब चिड़ियाघर जाओ, तो उन्होंने उनको टिकट दे दी और वो अंकल क्या बोल रहे हैं कि अभी आप अंदर चिड़ियाघर में जाओ। निधि इधर उधर मत जाना। निधि को क्या बोल रहे हैं कि इधर उधर मत जाना, सब मिलकर साथ रहना, सब मिलकर साथ रहना। क्योंकि ये तीन बच्चे हैं ना, खो गए तो इसीलिए जब भी आप लोग जाते हो घूमने के लिए तो मम, आपको मम्मा बोलती है ना कि सब साथ में रहना, एक दूसरे के हाथ पकड़ना, वैसे ही। चलो अभी हम आते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ पे। चिड़ियाघर का उपवन बड़ा था। कैसा था? चिड़ियाघर का उपवन बड़ा था। उधर एक जिराफ खड़ा था। देखो ये जिराफ है ना, उधर एक जिराफ खड़ा था। अब हिरन दिखाई दिया। अब उनको क्या दिखाई दिया? हिरन दिखाई दिया। सबका मन बगिया सा खिल उठा। सब लोग हैप्पी हो गए। अभी आप देखो, आप भी अगर जाते हो जू में, चिड़ियाघर में एनिमल्स देखने, तो आपको कुछ एनिमल्स ऐसे भी दिखेंगे जिसको आपने कभी देखा नहीं है, या तो फिर आपने एलिफेंट, जिराफ, डियर, लायन वो सारे आपने ऐसे टीवी में देखा होगा, लेकिन आपने कभी रियल में नहीं देखा होगा। तो अगर आप उसको देखोगे रियल में तो आप कितने हैप्पी होगे, होगे ना। वैसे ही ये लोग भी हैप्पी हो रहे हैं ये सारे एनिमल्स को देख के। चलो बच्चों, अभी हम देखेंगे शब्द अर्थ।
वर्ड मीनिंग चिड़िया, चिड़ियाघर। चिड़ियाघर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जू। मैंने आपको बताया ना अभी। उपवन, उपवन मीन्स के गार्डन। बड़ा मीन्स बिग। बगिया, बगिया का मीनिंग भी होता है गार्डन। ओके, चलो अभी हम देखते हैं अभ्यास, एक्सरसाइज। क्वेश्चन नंबर वन, एक शब्द में उत्तर दो। आंसर इन वन वर्ड। तो यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर ऑलरेडी दिया गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, अनिल, विशाल और निधि कहाँ गए? तो मैंने आपको अभी बताया ना, अनिल, विशाल और निधि चिड़ियाघर गए। सेकंड क्वेश्चन, चिड़ियाघर का उपवन कैसा था? चिड़ियाघर का उपवन कैसा था? तो चिड़ियाघर का उपवन कैसा था, हमने आगे देखा ना, चिड़ियाघर का उपवन बड़ा था। तो आपको यहाँ पे लिखना है बड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उधर कौन खड़ा था? तो हमने देखा, वो भी देखा कि उधर जिराफ खड़ा था। तो आपको यहाँ पे आंसर लिखना है जिराफ। लास्ट क्वेश्चन, सबका मन किस तरह खिल उठा? तो वो भी हमने देखा, सबका मन बगिया सा खिल उठा। तो आपको यहाँ पे लिखना है बगिया सा, सबका मन बगिया सा खिल उठा। अभी हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू, चित्र देखकर वाक्य पूरे करो। Complete the sentences with the help of pictures. तो यहाँ पे ये जो पिक्चर दिए हैं वो पिक्चर देख के आपको आंसर देने हैं। तो फर्स्ट जो लिखा है, अक्षिता सितार बजा। पिक्चर देख के आपको आंसर लिखना है। तो यहाँ पे ये सितार है तो यहाँ पे उसने क्या लिखा, सितार। वैसे ही यहाँ पे रवि, अभी ये क्या है, किताब है, तो आपको यहाँ पे लिखना है किताब। ओके, किताब। तो रवि किताब पढ़। नेक्स्ट ये क्या है, चिड़िया है, तो आपको यहाँ पे लिखना है चिड़िया तिनका लाई, चिड़िया। लास्ट में है अनिल, और ये क्या है, तकिया है, तो आपको यहाँ पे लिखना है तकिया, अनिल तकिया उधर रख। ओके, तो ये जो सारी एक्सरसाइज है वो आपको टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करनी है। ओके, अब हम आते हैं नेक्स्ट पेज। चलो बच्चों, तो यहाँ पे अभी आपको क्वेश्चन नंबर थ्री, रंगीन अक्षरों में छोटी ई की मात्रा लगाओ और पढ़ो। ऐड द मात्रा of E to the coloured letters and read the words. तो यहाँ पे जितने भी आपको कलरिंग ये दिख रहे हैं, यहाँ पे देखो ऑलरेडी फर्स्ट डन किया है, प है तो प को छोटी ई की मात्रा लगाई है। वैसे ही आपको यहाँ पे ल है, ल और ख, तो जो ल है वो कलरिंग है तो आपको उसको छोटी की मात्रा करनी है। यहाँ पे शेर, चित्र, रवि, कविता, वैसे ही, ओके? सविता, दरिया, तकिया, पहिया, गिलास, जिराफ, तिनका, चिड़िया। यहाँ पे देखो चिड़िया, च और ड दोनों ही कलर है, कलरफुल लेटर है, तो आपको दोनों में करना पड़ेगा। फिर विशाल, यहाँ पे किशमिश, यहाँ पे क और म दोनों ही कलरफुल है, तो आपको दोनों में छोट, छोटी छोटी की मात्रा लगानी पड़ेगी। जैसे यहाँ पे नारियल, झिलमिल, यहाँ पे भी, फिर यहाँ पे पिकनिक, ओके? तो आपको छोटी की मात्रा लगानी है। क्वेश्चन नंबर फोर, एक ही मात्रा वाले शब्दों के नाम चुनकर लिखो। Choose and write the words with the मात्रा ऑफ ई। तो यहाँ पे जहाँ पे छोटी ई की मात्रा है वहाँ पे आपको वो वर्ड यहाँ पे ये सारी ब्लैंक में लिखना है, ठीक है। तो फर्स्ट जो है वो लिख दिया है गिलास। अभी हम लिखेंगे किरण, किरण लिखना है आपको, गिटार लिखना है और रविवार, ओके। तो ये सारे जो वर्ड है वो आपको ये लाइन में लिखने हैं, ओके। अभी हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, नए शब्द बनाओ और लिखो। तो यहाँ पे देखो ये सारे जो वर्ड है आपको यहाँ पे लिखने हैं। तो फर्स्ट तो लिखा है शिला, फिर खीला, आपको ऐसा लिखना है यहाँ पे, ये खीला, तो आपको यहाँ पे लिखना है खीला, ओके। वैसे यहाँ पे पीला, कीला, वैसे ही यहाँ पे दीन लिखा है ऑलरेडी, देखो। फिर पीन, कीन, बीन, वैसे आपको वर्ड बना के लिखना है। दो लेटर को ज्वाइन करके आपको लिखना है और कुछ नहीं करना है, बहुत इजी है, आप लिख पाओगे, ओके। अभी हम आते हैं लास्ट पेज पे, खेल खेल में। तो यहाँ पे चित्र के नीचे उसका नाम लिखो, write the name of the picture under it. तो यहाँ पे ये जो पिक्चर है तो आपको आइडेंटिफाई करना है, यहाँ पे लिखना है। ये कौन है? डाकिया है, तो आपको यहाँ पे लिखना है डा की या, ये तो आपको मालूम ही है। वी मा न, ये ही र ण, और ये लास्ट चिड़िया, ची डी या, ओके। तो ये आपको लिखने हैं। अभी लास्ट जो है वो है कविता, पोयम। आप सबको पोयम पसंद है ना? मुझे भी बहुत पसंद है पोयम। चलो हम ये पोयम गाते हैं, ठीक है।
आप भी गाना, ठीक है मेरे साथ? आई आई चिड़िया आई, चिड़िया तिनका साथ लाई, तिनका लाकर घर बनाया, अब अपना परिवार बसाया, दाना दाना लाकर खिलाया, हिल मिल कर रहना सिखलाया, है ना? देखो ये चिड़िया है तो चिड़िया क्या करती है? आपने देखा होगा चिड़िया का घोंसला, वो कितना मस्त चिड़िया का घोंसला मतलब बच्चे का जो घोंसला है वो बनाती है रहने के लिए, है ना? देखो ये कितना मस्त बनाया है चिड़िया ने और उसके छोटे छोटे बच्चे हैं। तो वो क्या लाती है? तिनका लाती है और तिनके से अपना घर बनाती है और अपना छोटा सा उसने परिवार बनाया और वो खाने के लिए दाने लाती है। दाने लाके अपने बच्चों को वो खिलाती है और हिल मिल कर सबको साथ मिलके रहना सिखलाती है। ओके, तो आपको भी ये पोयम रीड करनी है। ओके बच्चों, आई होप कि आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा। तो ये जो सारे पेज है वो आपको आपकी टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करने हैं, ठीक है? और ये जो वर्ड है वो आपको आपकी नोटबुक में लिखने हैं, ये सारे वर्ड यहाँ से लेके यहाँ तक। ओके, और मैं आपको इसके आंसर भी बाद में सेंड करूँगी, ठीक है? ओके बच्चों, bye bye, take care, stay home, safe home.